हेलो फ्रेंड्स, मैं बबीता आज बात करूंगी बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला फ्लावरिंग प्लांट के बारे में, Kalanchoe के बारे में, All About Kalanchoe. इसके बारे में सब कुछ हम जानेंगे कि ये कैसा पौधा है, इसकी वैरायटी कितनी होती है और इसको पानी, सनलाइट, इन सब की कितनी ज़रूरत होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। फ्रेंड्स, Kalanchoe जो हमारा होता है ये जो है permanent flowering plant होता है, मगर इसके फ्लावर जो होते हैं सर्दियों में बहुत ही अच्छे से खिलते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि अगर आपके घर पे धूप नहीं आती है तो ये पौधा बहुत ही अच्छा है। एक बार इसके फूल खिल जाने पे आप इसको कहीं भी घर के अंदर रख दीजिए, इसके फूल हमेशा ऐसे ही बने रहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप इसको ग्रो कैसे करें। फ्रेंड्स, ये कटिंग से बहुत ही ईजिली लग जाती है। आप इसकी छोटी सी कटिंग अगर टिप से लगा देते हैं तो बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, जब मैंने इस पौधे को लगाया था तो कटिंग से ग्रो किया था। अगर आप इसे एक बार लगा लेते हैं तो न जाने उसके कितने सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। तो ये कटिंग से ग्रो होने वाला पौधा है, आप बहुत ही ईजिली मतलब कटिंग से लगा सकते हैं, नहीं तो नर्सरी से भी परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाती है। और इसकी वैरायटी की बात करें तो इसकी दो वैरायटी आती है। मेरे पास जो है इसके जो है बड़े पौधे, मतलब बड़े शेप के पौधे होते हैं और इसके फ्लावर गुच्छे में रहते हैं और इसके फोर पेटल्स होते हैं। और एक छोटी वैरायटी होती है, उसका पौधा जो है छोटे साइज़ का होता है। ये थोड़ा बड़े साइज़ का पौधा इसमें होता है और वो छोटे साइज़ का होता है। और कलर्स की बात करें तो इसके कई सारे कलर्स होते हैं फ्रेंड्स, येलो, रेड, वाइट, बहुत सारे कलर्स होते हैं। आप चाहे कोई भी कलर ले सकते हैं, सबका केयर, सबकी वैरायटी हो या कलर हो, सबका देख रेख एक जैसा होता है। मगर सबसे अच्छी बात यह है कि सनलाइट की बात करें तो आप इसे शेड में भी रख सकते हैं। बस एक बार फूल खिलने के लिए, जैसे पौधा जब हमारा फ्लावरिंग नहीं करता है तो उसको फ्लावरिंग लाने के लिए एक बार इसे आप थोड़े दिन के लिए धूप में रख देंगे। जब उसके फ्लावर्स खिल जाएंगे तो आप जो इसे शेड में भी रख सकते हैं। फिर वो अपने आप मतलब शेड में, छाया में भी बहुत ही अच्छे से फ्लावर देगा। तो ये जो है बहुत ही खूबसूरत सा पौधा होता है फ्रेंड्स। सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है कि आप इसके जो फ्लावर एक बार खिल जाएंगे तो रूम के अंदर भी रख देंगे तो भी ये अच्छे से ऐसे ही खिलता रहता है। और इसके जो फ्लावर्स होते हैं तीन से चार महीने तक ऐसे ही बने रहते हैं। एक बार खिलना स्टार्ट हो जाता है तो चार महीने तक तो रहते ही रहते हैं, खिलते ही ऐसे रहते हैं। सर्दियों में इसके फ्लावर खिलते हैं, गर्मियों में नहीं खिलते हैं, मगर ये पौधा जो है हमारा गर्मियों में ऐसे बना रहता है। और फर्टिलाइज़र की बात करें तो इसे बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है, ये कम फर्टिलाइज़र में भी इसके फ्लावर्स खिलते हैं, इसका सीज़न जब होता है तो। गर्मी में ये पौधा जो है नहीं खिलता है फ्लावर, क्योंकि सर्दियों वाला फूलों वाला पौधा होता है। और इसके लिए सनलाइट की बात करें तो जैसा मैंने बताया कि इसको बहुत ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत नहीं होता है, ये छाया वाला पौधा होता है। मगर एक बार जो है इस पे फूल लाने के लिए आपको धूप दिखानी ही पड़ेगी। जब एक बार फ्लावर खिल जाए तो आप इसको जो है छाया में रख सकते हैं। और इसके लिए मिट्टी की बात करें, सॉयल की बात करें तो ये जो पौधा होता है एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा होता है। इसकी पत्तियां आप टच करेंगे तो एकदम मोटी मोटी सी पत्तियां होती हैं। इसकी पत्तियों में ऑलरेडी पानी होता है। सकुलेंट वैरायटी के होने की वजह से इसको पानी बहुत ही कम देना होता है। जब देखिए कि ऊपर की मिट्टी काफ़ी ज़्यादा सूखी हो गई है तब आप इसमें पानी को दीजिए, नहीं तो आप ज़्यादा पानी देंगे तो इसमें फूल नहीं खिलेंगे। तो इस बात का हमें ध्यान देना है कि इसको जो है पानी कम देना है। और इसकी मिट्टी जब हम तैयार करेंगे तो वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करनी है। तो जब इसकी मिट्टी तैयार करें तो उसमें बालू को आप ज़रूर मिलाएं। फिर आप सॉइल में कंपोस्ट मिला के गोबर की खाद ये सारी चीज़ें मिला सकते हैं, मगर बालू मिलाएंगे तो मिट्टी जो है काफ़ी अच्छे से वेल ड्रेन बन के तैयार होती है। और अभी जैसे मैंने कहा कि इसके लिए पानी की ज़रूरत, तो पानी वही है कि इसको हमें पानी कम देना है। और अगर आप पानी कम देंगे तो बहुत ही अच्छे से ये फ्लावरिंग करता है। और पेस्ट अटैक की बात करें फ्रेंड्स तो इस पे अभी तक तो मैंने कभी नहीं देखा है कि हाँ कोई कीड़ा लगा हो या कोई फंगस इस तरह का लगा हो। इस पे अभी तक मैंने कुछ भी नहीं देखा है। अगर बाय चांस आपके पौधे में लग जाता है तो आप जो है सिंपली नीम की पत्तियों को बॉयल करके स्प्रे कर सकते हैं और उससे जो है ये बहुत ही ईजिली दूर हो जाएंगे, कोई भी पेस्ट अटैक होंगे। तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड कोई भी अगर आपका क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगी रिप्लाई देने की। अगर आज का वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।